श्रेविद्यायनमा, कन्या राशी वालों के लिए महत पून समय डेड़ साथ आचुपार, केतु आपकी राशी पर संचरण करने जा रहे हैं, केतु का प्रभाव आथ के लिए, कन्या राशी वालों के लिए सबसे सरवाधिक महत पून शक्तिशाली, बलशाली होने जा रहा ह कि तु आपकी राशी बना रहे हैं किया करेंगे कि पीछ पैश्ट पैशले समय अनोंने क्या करा रहा है अब क्या कराएंगे कोई डढने की बात तो नहीं है कोई उपायतों नहीं करना है सबी चीडियों पर आपको जान करती जाएगे नमस्कार दोस्तों अभाधिक जोतिश आप सभी का विदियो आने वाले डेड़ साल के लिए आपको एक हौद मार्ग दर्शक वीडियो सिद्ध और साबित हो सकती है कन्या राशिवालों यह मैं कहना चाहता हूं कि मुद्रोग केतु इससे पहले कहां थी केतु के स्थिदी जो बनी हुई थी आपके धन बावर बनी हुई थी कुटुम्ब बावपर वारनी दोश बोल बोल करके गलत बिजिजन ले लिए गलत लोगों का आगमन हो गया धन खर्च हो गया परिवार में कलह का बातावरन बना रहा नुकसान पे नुकसान होता रहा चीनों के साथ में समस्याओं पे समस्याय आती रही एक समस्याय से निकलने की दूसरे समस्या सामने आकर खड़ी होगे को तुम्ब की जान सुख की बात करें, कोटुम की जान सपोर्ट मिलनी थी, परिवार की सपोर्ट मिलनी थी, वहां उन्हों नहीं ही आपकी सपोर्ट को छी लिया इस तरह के तवाम चोटी मोटी बड़ी खटना है, आपको फिसर में добने के लिए जरूर मिली है केटु आपकी राशी ठर्क पर करने यह किए। ये तो केकी वित्रा राशी है उसपे गोचर करने जा रहे हैं। आपके पंचम को सप्टम को नवम को आपके हीतिंट्र कियंद्र को प्रभावित करेंगे केटु क्या करेंगे आई यह थोड़ी चर्चा करते हैं मित्रों आपके मैं बताना चाहता हूं कि कर्म छेत्र के लिए यहां केतू का जो संचरन है अत्यंत शुभ है आपके नौकरी के लिए डेली इनकम के लिए व्यापारियों के लिए यहां पर उन्नत प्रभाव केतू दिलवाने केतू को एक बलशालिक रहे के रूप में इसलिए माना जा रहा है केतू का खुद का कोई मस्तिश्क नहीं होता केतू किसकी राशी पर हैं बुद की राशी और बुद का जो प्रभाव होता है बुद की राशी ही आपकी है घन्या राशी इस राशी के जो मालिक हैं बुद म कमाएंगे इतना पैसा कमाएंगे आप सोच नहीं सकते केवल और केवल अपने राज़ी के लोड़ की स्थिति के कारब से अगर उसकी स्थित्रों डाउन है तब थोड़ा सा परिणामों में कभी देखने के ने जरूर मिल सकती है अब आइए बताते हैं के तू धड़ है के पूरा पूरा प्रियास करें मस्तिश्क पर पूरी बुद्गा पूरा वणिक प्रभावा को पर आए व्यापारी की जो बुद्धी होती है कस्टमर कैसे खीचें पैसा कैसे कमाएं कैसे अपने रिवेन्यों को जनरेट करें लीड कैसे जनरेट करें इस सारी तमाम तरे की ब प्रांचिक रूप से अर्थिक रूप से सफलता मिलेगी के तो डिस्टोर्ण है आपकी चिंताओं के लिए तनाव के लिए डिप्रेशन के लिए एंजाइटी के लिए काल का काम करेंगे के अब मैं आपको बताऊंगा कर्म छेत्र के अधिपुद्री बुद्र और सूर्य के तो आपको लोटरी सटा शेर मार्केर पर जो रुक्सान कराएं पिछले समय में उसमें आपको बलाप परदान दिलाने वाले हैं आपको विदेश्यात्रा के बहुत जबर्दस्तों प्रबर एक अच्छिक जो बर्दस्त योग बनते हुए नज़ा रहे हैं जो लोग कामना के लिए तैयारी कर रहे थे उन लोगों के लिए बहुत अच्छे परिणाम मिलते हुए ने जना रहे हैं अगर आए संसादनों की बात करें तो आए संसादनों में ब्रद्दी होगी आपको बस के वाल और के फोकस करना पड़ेगा अपने डिजिजिएंस के उपर नि अगर लोन लेकर किसी कारे के शुरुवात करनी हैं तो कर सकते हैं पिछला कोई लोन ता है चुकता नहीं हो रहता उस लोन की जो किष्टे हैं उसके दबाव में आप आते जा रहे तो उस चिंताओं से आप बाहर निकले विभाग के रिष्ट्याने बंद हो गई थे या मैर लाइफ को सुधारने का काम करेंगे यहां पर के तो और जिन लोगों के डाइबोर्स हो चुके थे उनके नए विभाग के प्रफल योग यहां पनाएंगे के तो यानिके पुनर विभाग के इसी के अलावा भवन भूमी बाहन की बात करें तो आधी चीजों का आपको गतिविदियों माफसे हैं उन गतिविदियों से बाहर निकालेंगे तेलें मैं आपको बताना चाहता हूं कि बित्रों की सपोर्ट से आपको परिवार के सायोग नहीं मिला पिता का कोई सायोग नहीं मिला चिंता मत कीजिए तो अपने उपर ध्यान देना शुरू कीजिए ये लोग अपने आप आपके पास आकर के आपको सपोर्ट देना सुरू कर देंगे। कर्म छित्र में अधिकारियों का जो सपोर्ट आपसे छिना हैं एलिगेशन्स आरोप परत्यारोप आपके उपर लगे हैं और मानहानी जो आपकी हुई है वैसा भी आपको सूथ समेत व इसी के अलावा दनात्मक रूप से पैसे के एक रुपे की बचत नहीं हो रही थी तो दीरे दीरे पैसे का बचना भी शुरू हो जाएगा जो लोग नोकरी के चक्कर में कई दफ्तरों में चक्कर काट चुके थे अपना परियास उन्होंने जोग दियाता तो नई नोकरी के फरबल योग बनेगी और दांपत्त जीवन के साथ साथ उनके व्यापार कुशलता भी आपको हासिल होने लग जाए विदेश यात्रा और भागे की सपोर्ट की बात करें तो भागे आपका इतना सपोर्ट करेगा कि केवल आपको सोचना समझना नहीं करने की आवश्यक्ता रियाब इस पूरे और नेट साल की अवदी में परियास को बढ़ाते हैं और एक सकरात्मक गदी और एक सकरात्मक दिशा के लिए आपकाम करते हैं तो निजचित तोर पर आपको उच्छे प्रणाम देखने के लिए मिले हैं बात करते हैं मित्रों उपाय के, क्या उपाय आपको करना चाहिए, परन तो उपाय बताने से पूर एक चीज में आपको बताना चाहूँगा, जदि आपने अपने राशी के लोड़ों को मजबूत नहीं किया है, और कुणले के अंदर आपके लगन का मालक सिस्तिती उसकी ठी कर लिए, तो आप किसी भी ग्रह की पूजा पाट कर लिए, कोई फल नहीं मिलने वाला, अगर आपने देखा होगा किसी भाव में कोई ग्रह जाता है, और उस भाव को दूशित करता है, तो लोग उस ग्रह से सम्मझत पूजा करने लग जाते हैं, जबकि उसकी घर के मालक क कि इस्तिदी चाहिए अची हो चाहिए ना उसको कोई ज्यानी नहीं करता, मैं आपको एक वीज, एक मूल मंतर बताने जा रहा हैं, जिसको सब लोग छोड़ते हैं, अगर आपने अपने लगन के लोड़ को मजबूत कर लिया, राशी के लोड़ को मजबूत कर लिया, अब आप कहेंगे कैसे होगा, हमें कैसे पता है, होता है, हमारे जोतिष शास्त्र में सनातन धर्ब के अंदर, जोतिष प्रारूप के अंदर, ऐसे से गतिविदियां हैं, ऐसे से कारे हैं, यग्य चिकित्सा है, रतन चिकित्सा है, ओशिदिय चिकित्सा है, तंत्र, मंत्र, यंत फिटर चीकितवा जिसका चैनल सही तरिके से सबुसों अपने leगन के लूड़ड को इतना मजबूत कर सकते हैं लहकीन वानिये कई लोगों को तो इस ने अपार इस प्रसमपत्ति दे दिए ह। है इसे प्रकार से अपने राशी के लोड़ को लगने के लोड़ को कैसे मजबूत करें इसकी संपूर जानकरी के लिए आप डिस्रिप्शन में नंबर है महां से कॉल करें आपो प्राप्त हो इसी के लाव आपको बताना चाहता हूं कि आप गणपती अथरवर शीर्थ का माद दुरगा का नवान मंत्र का जाप करें माद दुरगा की उपासना करें घर में आप असली शालिक गराम जी को जरूर स्थापित करें असली शालिक गराम जी के बारे में आपको नहीं पता जो की गोड़ा नदी में से प्राकर्तिक रूप से जिनके अंदर चक्र बना हो और असली शालिक राम जी प्राप्त करने के लिए आप डिस्क्रिशन में नंबर है हुआ से कॉल करके उनके बारे में जाने करें ले सकते हैं तुम आशा करता हूं पताएगे जाने करें सब्संतुष्ट होंगे वीडियो कर अच्छी लगे उसको लाइक शेयर जरू करें और चैनल पर पहले बारे सब्सक्राइब यूब करने के लिए ओ मिश्री विल जाने